हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक और टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, इसे हम लोग bina gas jalaye ये कलरफुल मिठाई बना करके तैयार करेंगे फ्रेंड्स। इसे बच्चे भी बना लेंगे, बहुत इजी है बनाना, देखने में जितना टफ लग रहा है बनाने में उतना ही ईजी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले मैंने एक ये ग्राइंडिंग जार ले लिया है, इसमें मैं आधा कप चीनी ले रही हूँ। फ्रेंड्स, चीनी आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब इसके साथ ही एक कप भर के मैं नारियल का बूरा यानी डेसिकेटेड कोकोनट ले रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसके साथ ही वन बाय फोर्थ कप मैं milk powder ले रही हूँ। और इस तरह से इन तीनों चीज़ों को डाल के आप चाहें तो छोटी इलायची भी इसमें डाल सकते हैं, बट मैं नहीं डाल रही हूँ। और एकदम बारीक इसको पीस लेंगे। और ये देखिए एकदम फाइन पाउडर मैंने इसका बना लिया है। अब कोई बड़ा बर्तन लेंगे फ्रेंड्स और इन सारी चीज़ों को हम लोग उसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये मिठाई इतनी ज़्यादा टेस्टी बन कर के तैयार होती है कि यकीन नहीं होगा कि आपने इसे घर में बना कर के तैयार किया है। और इस तरह से सारा मिक्सचर मैंने एक बड़े बर्तन में डाल लिया। अब फ्रेंड्स, इसमें मैं चार चम्मच के करीब ये दूध ले रही हूँ। दूध फ्रेंड्स मेरा नॉर्मल टेम्परेचर का है, ना बहुत ठंडा है ना गर्म है। गर्म दूध तो आप बिल्कुल ही यूज़ ना करिएगा। और इस तरह से थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम लोग इसका एक डो बना करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, दूध थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा, इकट्ठे बिल्कुल नहीं डालना है। ये थोड़े से ही दूध में अच्छी तरह से ये डो लग जाता है, क्योंकि चीनी हमारी जब दूध जाता है तो वो भी मेल्ट होती है, वो भी अपना पानी छोड़ती है, तो इसलिए आप लोग थोड़ा थोड़ा ही करके दूध डालिएगा। और इस तरह से ये देखिए अच्छी तरह से इसका एक डो लगा लेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, और ज़्यादा से मुझे सपोर्ट करिएगा। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, हमने ये अपना डो लगा करके बिल्कुल तैयार कर लिए। एकदम सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार करना है, बहुत गीला हम लोगों को बिल्कुल नहीं करना है। और इस तरह से ये हमारा डो लग के तैयार हो गया फ्रेंड्स। अब इसके हम लोग चार हिस्से कर देंगे। फ्रेंड्स, आपको जितने कलर चाहिए उतने हिस्से कर लीजिएगा। मैं चार कलर की ये मिठाई बना रही हूँ, इसलिए मैंने चार हिस्से बराबर बराबर कर लिए हैं, यानी कोई कम ज़्यादा नहीं, एकदम बराबर हम लोग इसको करेंगे। अब फ्रेंड्स, इसमें से एक कलर मैं वाइट रखूँगी, इसलिए उसको किनारे रख दे रही हूँ ताकि इसमें और कोई कलर ना लग जाए। और इस तरह से ये तीन हिस्से लेके इसमें हम लोग कलर ऐड कर देंगे। मन चाह आप जो भी कलर डालना चाहें वो कलर डाल सकते हैं। ये मैं ग्रीन कलर थोड़ा सा डाल रही हूँ, दो बूंद के करीब, और दो बूंद के करीब मैं ऑरेंज कलर डाल रही हूँ, और दो ही बूंद के करीब येलो कलर डाल रही हूँ। और इस तरह से फ्रेंड्स तीनों कलर को हम लोगों को मिक्स कर देना है ताकि ये एक अच्छा सा बहुत ही प्यारा सा कलर का डो लग के हमारा तैयार हो जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये चारों कलर हमारे बिल्कुल रख के तैयार हो चुके हैं। अब एक कलर में से हम लोगों को दो हिस्सा कर लेना है और इस तरह हाथों पे रख करके इसका एक रोल बना करके तैयार कर लेना है, यानी हर एक कलर के दो रोल बना करके तैयार करने हैं। और इस तरह से देखिए इस तरह हम लोग बना करके तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। लंबाई सभी की एक ही होनी चाहिए और मोटाई भी लगभग एक ही होनी चाहिए।
और इस तरह से सारा कलर का हम लोग रोल दो दो रोल बना करके तैयार कर लेंगे। अब हाथों को धुल के तब दूसरा रोल बनाएँगे, नहीं तो इसमें का कलर उसमें मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो हाथों को आप धुल के तब दूसरा कलर छुइएगा। और इस तरह से इसका भी रोल मैंने बना करके तैयार कर लिया है। इस चारों कलर के रोल बना करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स कितने प्यारे कलर लग रहे हैं। अब चलिए हम लोग इसकी मिठाई बनाते हैं। एक प्लेट लेंगे। सबसे पहले मैंने ये ऑरेंज कलर रखा है, फिर ग्रीन कलर रखा है उसके साइड में। अब ऑरेंज के ऊपर फ्रेंड्स मैं येलो कलर रख रही हूँ। अब इसके ऊपर मैं ग्रीन के ऊपर वाइट रख रही हूँ। और इस तरह से अच्छी तरह से सबको हम लोगों को सेट कर लेना है हाथों से दबाते हुए, ताकि ये सारे कलर आपस में अच्छी तरह से जुड़ जाएं। और इस तरह हल्के हाथों से हम लोगों को इसका रोल बना करके चारों का इकट्ठे रोल बना करके तैयार करना है। ये बहुत ही प्यारे रोल बन के तैयार होते हैं फ्रेंड्स। और मिठाई एकदम यूनिक, बहुत ही प्यारी देखने में लगती है फ्रेंड्स। खाने में तो लगती ही है, देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये देखिए ये रोल हमारा बन करके तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। मैं एक और बता दे रही हूँ आप लोगों को, पहले मैंने ऑरेंज कलर रखा, फिर ग्रीन रखा। आप चाहें तो फ्रेंड्स तीन चार लेयर का भी बना सकते हैं। अभी मैं ये दो लेयर की मिठाई बना रही हूँ, आप चार लेयर की बना सकते हैं, पांच लेयर की बना सकते हैं। और इस तरह से ये देखिए मैंने एक के ऊपर एक कलर रख दिया और इसको हल्के हाथों से हम लोग रोल बना करके तैयार कर लेंगे। और साइड से भी अच्छी तरह से इसको दबाते रहेंगे ताकि कहीं ये छूट ना जाए। और इस तरह से ये रोल भी हमारा बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। और ये देखिए दो प्यारे प्यारे रोल बन करके तैयार हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब कोई हम लोग सिल्वर पेपर लेंगे या इस तरह की कोई प्लास्टिक की सीट ले लेंगे और इसको इसमें रख के रोल कर देंगे। और रोल करने के बाद फ्रेंड्स इसको हम लोग फ्रिज में 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए ये दोनों मैंने एक साथ रख दिया था और दोनों ही रोल हमारे एकदम अच्छी तरह से सेट हो चुके हैं। अब चलिए फ्रेंड्स मैं आप लोगों को इसको कट करके दिखाती हूँ। ये एकदम बहुत आसानी से कट हो जाते हैं फ्रेंड्स। और इस तरह से ये देखिए कितने सॉफ्ट ये मिठाई बन करके तैयार हुई है और कितनी आसानी से ये एकदम कट हो रही है और सेट बहुत अच्छी तरह से हो चुकी है। आप लोग फ्रिज में ज़रूर 10 मिनट रखिएगा, तभी हमारी मिठाई एकदम अच्छी तरह से सेट हो पाएगी। और ये देखिए मैं आप लोगों को इसका कलर दिखा रही हूँ, कितने प्यारे प्यारे कलर आए हैं चारों हमारे। एकदम यूनिक सी मिठाई मार्केट की तरफ बन करके तैयार हुई है फ्रेंड्स। ये सबको बहुत पसंद आने वाली है, तो आप लोग एक बार ज़रूर से इसको ट्राई करिएगा। बहुत ही कम सामान से ये टेस्टी सी मिठाई बन कर के तैयार हो जाएगी। आप लोग जिसे खिलाएंगे फ्रेंड्स वो यकीन ही नहीं करेगा कि आपने इतनी कलरफुल, इतनी डिज़ाइनर मिठाई घर में बना करके तैयार की है। ये बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, ये कितनी सॉफ्ट और मुलायम मिठाई बन कर के तैयार हुई है।
तो फ्रेंड्स, त्योहारों के सीज़न आ चुके हैं, आप लोग इसको फटाफट पाँच मिनट में बना कर के तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो बनाते हैं इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन घर में बनाने में इसे सिर्फ पाँच मिनट टाइम लगता है। तो आप लोग इसको ज़रूर बनाइए और कमेंट करके बताइए कैसा बना। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। तब तक के लिए बाय बाय।